ओके एलो प्रेंट कैसे हो आप से मैं हूँ विशी और आप देख रहें बॉन्टू इन्वेश यूट्यूब चैनल रिलाइस का कोटर टू का रिजल्ट आ चुका है दमाके के साथ तो चलिए देखते क्या रिजल्ट है क्या उसके आगे के लेवल है और अभी तक आपने अमा प्रमोटर के पास 47.29% की ओल्डिंग रखी हुई है बाद में एक बिश्टोग गिर्वी नहीं रखा है अब हम इस कमडी के कोटरली रिजल्ट के बारे में बात करेंगे पहले नेट सेल्स देख लिते हैं जिसमें 14.12% के डाउन साइड आई है बाद में हम Consolidated Net Profit देखेंगे जिसमें 11.46% की अपसेड आई है जो की एक अच्छी बात है बाद में Operating Profit Margin देख लेते है जो इसमें भी 2.58% की अपसेड आई है जो की एक अच्छी बात है अब हम इस कमडी की Year-to-year Quartal Result के बारे में बात करेंगे तो आप इसमें Net Sales दे बाद में Operating Profit Margin देख लेते हैं जिसमें भी 0.18% की अपसेड आई है जो भी एक अच्छी बात है तो अगर में Result देखेंगे तो मेरे को सब कुछ अच्छा लग रहा है मतलब Profit भी इंक्रीस हो रहा है दोनों Quartal में मतलब Year-to-year quarterly Quartal और बाद में Operating Profit Margin जिसमें भी अप इस कम्टी के चार्ट के उपर तो देखते हैं क्या level है का support है कहा resistance है तो आप देख लीजे जो पहले हम start करते हैं वहां से ही करेंगे कि जो हमारी पहली support line होती है वो कौन सी है तो हमारी जो long term support line है वो यह हाल फिलाल में देखो इस पर इसने क्या एक ही resistance लेके उपर गया था support line है लेकिन उससे पहले क्या है कि 1326 या मतलब 1330 बोल सकते हो एपरोक्स कि 1330 का support आएगा मान ले ते इन future देखे इन फोर्सिस में हुआ था कि थोड़ा result अच्छा है तो बाद में क्या हुआ कि इसमें गिरावट आना start होगी क्योंकि वो operator उसमें एक्टिव हो जाते है तो म मेरे को नहीं लगता है कि realize में इसा कुछ होगा अगर होता है तो पहले देखो आहल फिला जीस प्राइस पर रिलाइस खड़ा है वहां आपको एक क्या क्या मार्केट वीएव करता है मतलब कल मतलब जब Monday मार्केट ओपन होता है तो मार्केट क्या बीएव करता है बाद में देखके हम आगे कुछ नहीं लेंगे कि उसमें बाई करना है या रहने देना है तो देखो अगर realize मंडे जब ओपन होता है और अच्छी खासी है का मतलब strength के साथ उपर जाता है तो हम उसमें बाई करेंगे अगर नहीं तो बाद में हम नीचे के लेवल देखेंगे कि नीच अगर तो मान लेते ही कि नीचे जाएगा तो मेरा दूसरा सपोर्ट है 1180 यह तो हो गई support की बात अभी हम देखते आगे मतलब अब हम देखते आगे मतलब इसका resistance गया तो जो मेरा पहला distinct है तो यह оф इन मरब इतर से जाए अब बाद में इदर कहीं इस लाइन पे यह क्या है कि रेजिस्टान लेकर नीचे आ सकता है मान लेता है कि इसको भी बृड करके उपर चला गया क्योंकि रिजल्ट आए अच्छे यह इसा क्या नहीं होता है कि यह ग्सेश मेरा सेवाँ सेल् कर देता तो इसको आगे जाने देते तो मेरा आगे का लेवल हो है तो ऑगे और चलो मान लेते इससे भी आगे जाए तो मेरा जो आगे का लेवल होगा वह 1600 होगा यह भी एक फिबोनाची रेशियो पर ही डिपेड है तो मेरे आगे के रजिस्टन्स क्या होंगे 1540 और बाद में होगा 1600 तो यह था मेरा छोटा सा व्यू और रिलाइंस अगर वीडियो देना तो चल यह दोस्तों मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए टटाग गुडबाई जय हिन्द